नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube channel gk with rk में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं आधुनिक भारत इतिहास से संबंधित कुछ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न जो आगामी आपके किसी भी तरह की परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। परीक्षा के दृष्टिकोण से ही आजकल जिस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं उसी पैटर्न पर आधारित ये सारे प्रश्न हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि सारे प्रश्न सेलेक्टेड हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग पहला प्रश्न से। देखिए पे कांग्रेस का प्रथम विभाजन कहाँ हुआ था? तो कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था सूरत में। सही उत्तर ऑप्शन ये है। अच्छा, ये कांग्रेस का जो विभाजन हुआ था सूरत में वो कब हुआ था, किस ईस्वी में हुआ था? तो ये देखिए 1907 ईस्वी में हुआ था इसका विभाजन। तो विभाजन होने का कारण क्या था? तो देखिए इसमें दो दल के नेता जुट गए थे, एक गर्म दल के नेता जो हमेशा अग्रेसिव रहते थे, एक नरम दल के नेता जो हमेशा सोच समझ के काम करते थे। और यही गर्म दल और नरम दल नेता में क्या हो गया था, विवाद हो गया था। ठीक है, अध्यक्ष के पद को लेकर के गर्म दल वाले बोल रहे थे कि मेरा अध्यक्ष बनेगा मेरा आदमी, और नरम दल वाले बोल रहे थे कि मेरा आदमी बनेगा, और इसी को लेकर के मारपीट हो गया था, जिसकी वजह से सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया था। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के पूर्व किसने राजाओं द्वारा स्वतंत्र रूप से घोषित राज्य को भारतीय संघ में शामिल किया? तो देखिए प्रश्न कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ कि किसने राजाओं द्वारा स्वतंत्र रूप से घोषित किए राज्य को भारतीय संघ में शामिल किया। तो आपको बता दें कि भारत तो हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, लेकिन भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद होने के पूर्व क्या था, पाँच सौ बासठ रियासतें थी, पाँच सौ बासठ राजा थे जिनका अपना स्वतंत्र राज्य था। आपने पहले भी पढ़ा होगा हिस्ट्री में कि राजा महाराजाओं की जो थी अपनी अपनी क्षेत्र थी। तो इन्हीं पाँच सौ बासठ रियासतों को भारत को एक संघ बनाना था सभी को मिला करके। ठीक है, तो इसी का जो काम किया था वो काम किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। इन्हीं सारी रियासतों को भारत में मिलाया था और ये बहुत बड़ा काम था, बहुत कठिन कार्य था, फिर भी इन्होंने बहुत अच्छी तरह से अच्छे दिमाग लगा करके सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सारी रियासतों को एक करके भारत को एक संघ राज्य में तब्दील कर दिया। तो इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है भारत को एक बनाने में। अगला प्रश्न है, किसने अपना पूरा जीवन विधवा पुनर्विवाह के लिए अर्पित कर दिया था? सही उत्तर है ऑप्शन सी ईश्वर चंद्र विद्यासागर। यहाँ पे देखिए विधवा पुनर्विवाह, इससे संबंधित ये है, इसका कहने का मतलब ये है कि पहले क्या होती थी कि कोई लेडीज जिनके हस्बैंड डेथ कर जाते थे तो उनका पुनः विवाह नहीं हो पाता था। ये यहाँ पे भारत में प्रचलन ऐसा था, लेकिन इस कुप्रथा को तोड़ने के लिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने बहुत बड़ा योगदान दिया है और इन्होंने विधवा पुनर्विवाह को फिर से पुनः बहाल करने का बहुत बड़ा योगदान दिया है और प्रयास किया था इन्होंने। अगला प्रश्न है, शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए थे? सही उत्तर है ऑप्शन सी सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में। कब कब बहाल हुए थे? तो सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में बहाल हुए, यहाँ पे उपस्थित हुए थे आगरा दरबार में, औरंगजेब के आगरा दरबार में शिवाजी।
अगला प्रश्न है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा है, आपने पढ़ा भी होगा इसको, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा, यह बयान बाल गंगाधर तिलक ने कहाँ पर दिया था? सही उत्तर है ऑप्शन सी, न्यायालय में। इनके ऊपर एक केस चल रहा था और ये न्यायालय में उपस्थित थे, तो वहीं पे इन्होंने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर के ही रहूँगा। और ये किन्होंने कहा है? तो ये कहा है बाल गंगाधर तिलक ने, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र में गणपति उत्सव आरंभ करने का श्रेय किसको प्राप्त है? तो महाराष्ट्र में जो गणेश चतुर्थी के दिन गणपति उत्सव जो महा मनाया जाता है, बप्पा की जो पूजा की जाती है, वो किनका योगदान है इसको स्टार्ट कराने में? तो देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, बाल गंगाधर तिलक। इनका मेन योगदान रहा है यहाँ पे गणपति उत्सव को प्रारंभ करने में महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, किसने कहा था कि मेरे शरीर पर पड़ी एक एक चोट ब्रिटिश साम्राज्य के कफन की कील बनेगी? अंततः ये देखिए, ये आज़ादी से पहले ये शब्द कहा गया था और यही भी साबित हुआ कि मेरे शरीर पर पड़ी एक एक चोट ब्रिटिश साम्राज्य के कफन की कील बनेगी। और ये कहने वाले जो व्यक्ति थे वो थे लाला लाजपत राय। आपको बता दें, भारत में साइमन कमीशन आया था 1928 ईस्वी में, आपको पता भी होगा, हिस्ट्री पढ़े होंगे अच्छी तरह से। तो 1928 ईस्वी में भारत में आया था साइमन कमीशन और इसी को विरोध, इसी का विरोध किया जा रहा था भारत में, और जिसका नेतृत्व लाला लाजपत राय जी कर रहे थे। और लाहौर में क्या हुआ, अचानक इनके ऊपर लाठी डंडे से ब्रिटिश गवर्नमेंट के जितने पुलिस अधिकारी थे, पुलिस लोग थे, उन्होंने इनके ऊपर आक्रमण कर दिया। और आक्रमण किया तो इनका खैर डेथ ही हो गया था कुछ दिन के बाद, लेकिन उसी टाइम इन्होंने कहा था कि मेरे शरीर पर पड़ी एक एक चोट ब्रिटिश साम्राज्य के कफन की कील बनेगी। तो किसने कहा था? लाला लाजपत राय ने 1928 में साइमन कमीशन के समय में। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वतंत्रता के बाद भारतीय लोकतंत्र के समक्ष मुख्य चुनौती क्या थी? तो देखिए, भारत जब स्वतंत्र हो चुका था उसके बाद भारतीय लोकतंत्र में जो सबसे मुख्य जो अहम जो चुनौती थी वो थी ये सभी, क्योंकि यहाँ पे देखिए गरीबी का उन्मूलन हो गया था, पर्यावरण संरक्षण और शांति बनाए रखना। गरीबी का उन्मूलन मतलब जो भी बहुत सारी चीज़ें थी बंटवारा हो गई थी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा गरीबी व्याप्त थी। पर्यावरण में संतुलन भी नहीं बन पा रहा था और शांति बनाए रखना ये तो अहम मुद्दा था वहाँ पे, क्योंकि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश जब आज़ाद हुआ तो अंग्रेज़ों ने दो, दो स्वतंत्र राष्ट्र घोषित कर दिए गए थे, पाकिस्तान और भारत। और इसी को लेकर के यहाँ पे बहुत बड़ा दंगा हुआ था, जिसके जिसके कारण शांति बनाए रखना ये तो पॉसिबल ही नहीं था। और हिस्ट्री यदि आप पलट के देखते हैं तो बहुत सारे लोग मारे गए थे, भारत वाले लोग पाकिस्तान आ रहे थे, पाकिस्तान वाले लोग भारत आ रहे थे, तो इसी को लेकर के बहुत बड़ा दंगा हो गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, मोहम्मद इकबाल के गीत सारे जहां से अच्छा को किसने संगीतबद्ध किया है? सही उत्तर है ऑप्शन सी, पंडित रविशंकर। पंडित रविशंकर ने जो गीत गाया था मोहम्मद इकबाल ने सारे जहां से अच्छा, उसको संगीतबद्ध किया है। अच्छा, ये गीत कब गाया गया था? तो देखिए, मोहम्मद इकबाल के द्वारा ये गीत 1905 ईस्वी में गाया गया था, लेकिन 1950 ईस्वी में पंडित रविशंकर के द्वारा इसको संगीतबद्ध किया गया। कोई प्रश्न पूछा जाएगा कि पहली बार जो गीत गाया गया था मोहम्मद इकबाल के द्वारा सारे जहां से अच्छा कब गाया गया था, तो आपको आंसर 1905 करना है।
अगला प्रश्न है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो स्थापना करने वाले व्यक्ति थे वो थे ये वो ह्यूम, ठीक है। उन्नीस सौ, सॉरी, यहाँ पे अठारह सौ पचासी ईस्वी में इनके द्वारा इसका स्थापना किया गया था। कब किया गया था? तो अठारह सौ पचासी ईस्वी में ये वो ह्यूम के द्वारा इसकी स्थापना किया गया था। अच्छा, इससे संबंधित एक प्रश्न आपको और पूछा जाएगा कि यहाँ पे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो प्रथम अध्यक्ष जो बने थे वो कौन बने थे? तो आपको मानना है डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी इनका नाम था, जो प्रथम अध्यक्ष बनाए गए थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। तो ये दोनों प्रश्न आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का यह नाम किसने दिया था? तो देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो ये शब्द जो नाम जो है, इसका नाम आखिर दिया किसने था? किसने तो दिया होगा ना। तो इसका जो सही उत्तर है ये दिए थे दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने इस नाम को दिया था। आपको बता दें कि पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ये नाम नहीं था, पहले इसका दूसरा नाम था और दूसरा नाम था इसका इंडियन नेशनल यूनियन, ठीक है। और इसको दादा भाई नौरोजी के कहने पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किया गया था, इंडियन नेशनल कांग्रेस इसको किया गया था। तो इस प्रश्न को भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? तो सबसे अधिक समय तक के लिए जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्ष रहे थे वो कौन रहे थे? वो रहे थे अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है। ऑप्शन ये यहाँ पर सही है। कौन? अबुल कलाम आज़ाद सबसे अधिक दिनों के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने विधवा विवाह मंडल की स्थापना की थी? सही उत्तर है ऑप्शन सी एम जी रानाडे ने। इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, इन्होंने विधवा विवाह मंडल की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी वर्ष पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस विपक्ष में बैठी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो विपक्ष में बैठी थी पहली बार, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 1977 ईस्वी में। आपको पता है यहाँ पे सत्ता में परिवर्तन हुआ था, इमरजेंसी खत्म हुई थी, इंदिरा गांधी पहले प्रधानमंत्री थी, उसके बाद यहाँ पे वोटिंग हो गया था, पाँच साल का कार्यकाल भी पूरा नहीं हुआ था, चार साल में वोटिंग किया गया और उस टाइम कांग्रेस की बुरी तरह से हार हुई थी और यहाँ पे गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी और ये विपक्ष में बैठी थी 1977 ईस्वी में पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। अगला प्रश्न है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? सही उत्तर है ऑप्शन बी लखनऊ में। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में स्थित है। अगला प्रश्न है, पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया था? तो ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, कौन से व्यक्ति हैं, कौन ऐसी हस्ती है जिनको पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन डी लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ये महिला से रिलेटेड सवाल है, तो आपको जरूर याद कर लेना चाहिए। सही उत्तर है ऑप्शन डी एनी बेसेंट। प्रथम बार जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अध्यक्ष जो बनी थी, महिला बनी थी, वो बनी थी एनी बेसेंट। अच्छा, इससे संबंधित आपको एक सवाल और पूछा जाएगा कि ये किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला बनी थी? तो ये बनी थी 1917 ईस्वी में और कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था इसका। कहाँ पे? कोलकाता में अधिवेशन हुआ था और ये इकतीसवां अधिवेशन था, ठीक है। तो आपको ये तीनों चारों फैक्ट आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है 1919 में रोलेट एक्ट किसके लिए प्रसिद्ध था? सही उत्तर है ऑप्शन बी, संदेह के आधार पर गिरफ्तारी। देखिए 1919 में एक रोलेट एक्ट आया था जिसको अंधा कानून या काला कानून भी कहा गया था। इस कानून का मतलब यह था कि ब्रिटिश ब्रिटिश वाले जितने भी पुलिस अधिकारी थे, उनके जो अधिकारी लोग थे, किसी भी व्यक्ति के ऊपर यदि उनको संदेह होता था तो बिना वारंट दिए उसको गिरफ्तार किया जा सकता था। तो इसका सही उत्तर है किस लिए प्रसिद्ध था, तो संदेह के आधार पर गिरफ्तारी, और इसका ना वकील होता था ना दलील होता था, इसलिए इसको अंधा कानून कहा गया था रोलेट एक्ट को, जो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पारित हुआ था। अगला प्रश्न है बारदोली सत्याग्रह का संबंध किस व्यक्ति से है? तो देखिए सही उत्तर है ऑप्शन सी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये सरदार पटेल जो थे बारदोली सत्याग्रह से संबंधित व्यक्ति थे। और आपको बता दें कि ये जो बारदोली सत्याग्रह जो हुआ था वो गुजरात में हुआ था। कब हुआ था? 1928 ईस्वी में हुआ था। और इसका रीजन क्या था बारदोली सत्याग्रह करने का? तो यहाँ पे देखिए राजस्व कर वसूलने के विरोध में किया गया था, क्योंकि राजस्व कर का जो वसूली हो रहा था बहुत ज़्यादा, इसका टैक्स बढ़ा दिया गया था, परसेंटेज बढ़ा दिया गया था, और इसी के वजह से बारदोली सत्याग्रह हुआ था। अच्छा, आपको बता दें कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं, इनके नाम के पहले जो सरदार शब्द जो लगा है, पहले इनका नाम था वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो वल्लभ भाई पटेल के पहले नाम जो सरदार जुट गया, ये इसी सत्याग्रह के समय में यहाँ की महिलाओं के द्वारा गया दिया गया एक उपाधि है, जिसके पहले सरदार यहाँ पे जुटता है। आप इसको भी याद रखेंगे, बहुत ही प्रश्न इंपॉर्टेंट था। अगला प्रश्न है सविनय अवज्ञा आंदोलन किया गया। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो किया गया था वो किया गया था कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज की घोषणा के बाद। तो कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज की जो घोषणा की गई थी उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में की गई थी, उसके द्वारा यहाँ पे सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है सो किया गया था। तो दोस्तों आज के प्रश्न, आज के वीडियो में इतना ही। हम लोगों ने अभी तक टोटल 20 इंपॉर्टेंट प्रश्न देखे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया। अगला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए gk with rk। मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में। Thank you.